तो आज हम रामपुरा खेड़ा ग्राम पंचायत के गांव में बाबूलाल जी के खेत पर हैं और हाईटेक एग्रीकल्चर की जो ट्रेनिंग के दौरान ये चीज़ें हमने देखी कि पास में ही इन्होंने ये जाल लगाकर और घिया की जो जिसे हम लौकी कहते हैं उसकी एक टेक्निकल तरीके से ये खेती कर रहे हैं। इनको देखा कि पंद्रह बिस्वा के अंदर इन्होंने ये पूरी लौकी लगाई हुई है और हम जानेंगे इनसे कि किस प्रकार बाबूलाल जी ने इसे नवाचार के रूप में यहाँ पर जोड़ा और साथ में अच्छी आज इनकम अर्जित कर रहे हैं। तीस से पैंतीस रुपये प्रति किलो का भाव वर्तमान में इस लौकी का चल रहा है और आसपास के बाज़ार के अलावा दिल्ली और कोटपुतली के बाज़ार में भी ये अपने इस घिया को बेचने के लिए भेजते हैं। तो हम जानेंगे कि कैसे ये लौकी की जो खेती है उसको प्रारंभ से ये तैयारी कैसे करते हैं। आपने देखा कि पूरा का पूरा ये बड़े बांस के कुछ पिल्लर नुमा आकृति इन्होंने यहाँ पर खड़ी कर रखी है और उसके ऊपर प्लास्टिक की ये जो रस्सियाँ हैं उनको फैलाकर इन्होंने जाल बनाया है और उस जाल के ऊपर ये पूरी की पूरी जो बेल है इस लौकी की वो फैल रही है। तो बाबूलाल जी, हम स्वागत करते हैं हमारे इस GaonVani स्टूडियो के इस कार्यक्रम में और बाबूलाल जी से हम जानेंगे कि किस प्रकार बाबूलाल जी ने ये खेती आरंभ की, कैसे इसको लगाया जाता है, कौन-कौन सी तैयारी बाबूलाल जी जब आप इस घिया की खेती करने से पहले इस खेत के लिए क्या-क्या काम करते हो, बीज कैसे लगाया जाता है, बाद में ये जो पूरा का पूरा जाल जो आपने बनाया उसकी तैयारी आप कैसे करते हो। तो हम बाबूलाल जी से जानेंगे कि ये जो हमारा कार्यक्रम है बाबूलाल जी, इसमें प्रगतिशील किसानों की जो नए नवाचार होते हैं, क्योंकि हमारी हाईटेक एग्रीकल्चर की जो ट्रेनिंग चल रही है उसमें भी जो स्वयं सहायता समूह की महिलाएं हैं, नाबार्ड के सपोर्ट से एमईडीपी का जो हमें प्रशिक्षण प्रदान किया जा रहा है उन महिलाओं को, उनको ऐसी ही तरह की नवीन आधुनिक जो खेती की तकनीकें हम उन लोगों को सिखा रहे हैं। तो आपके खेत पर भी हम उनको एक्सपोजर विजिट के लिए लेकर और हमने भ्रमण कराया है। लेकिन आज हम जानेंगे कि आप ये पूरा का पूरा जो आपने अपने फार्म हाउस के ऊपर ये जो लौकी की खेती की है, तो आप बताएं कि कैसे आपने इसको शुरुआत की, कहाँ से आपको इसको सीखने का जो तरीका है वो कहाँ से सीखा बाबूलाल जी?
पहली खेत की हम जुताई करते हैं, पूरा पूरा खेत पहले तो इसकी जुताई करते हैं, फिर ट्रैक्टर से ये बनवाते हैं पूरे पूरे ये खाड़े बनाते हैं ट्रैक्टर से।
पूरा का पूरा खेत जोतते हो, ठीक है। ये पूरे के पूरे खाड़े जो बना देते हो आप, ठीक है,
उसके बाद में हमें दस फुट के लगभग ये गड्ढा खोदते हैं, ऐसे ऐसे चौकोर गड्ढा खोदते हैं, गड्ढा खोद दिया।
ठीक है, इस तरह से नीचे, ठीक है, हाँ जी,
उसके बाद में एक एक पराती गोबर गड़ा गड़ा सड़ा खाद
ठीक है, देसी जो अपना खाद होता है,
देसी, वो जो ये गड्ढा खोदा ना उसी मिट्टी के ऊपर लाके डाल देते हैं उसको।
हाँ हाँ, बाहर की तरफ ला
हाँ, उसमें कुछ मात्रा डीएपी, यूरिया, पोटास और वो क्या नाम है, फूरी।
ठीक है। हाँ हाँ।
फूरी का मतलब होता है कि जड़ गांठ नहीं बने, जड़ गांठ नहीं बननी चाहिए, इसलिए वो फूरी डाली जाती है इसमें।
ओके। हाँ हाँ। ठीक है सर।
फिर उसको मिक्स करके और हम उस गड्ढे को उसी में भर देते हैं, उस मिट्टी को,
हाँ हाँ। कितने दिन बाद में, लगभग कितने दिन रखते हो बाहर वो मिट्टी को?
उस मिट्टी को एक दिन, एक दिन बाहर रख के और दूसरे दिन उसमें वो सारी चीज़ें मिला के आपको मैंने बताई, वो गड्ढे को भर देते हैं।
हाँ एक दिन अपन बाहर की तरफ़ रखते हाँ हाँ। ठीक है, पूरा भर दिया।
फिर इसके मायने पूरे पूरे भर के फिर इसमें पानी डाल देते हैं।
पूरा जैसे ये आपने पूरा धोरे नुमा आकृति बनाई, इसमें पानी भर देते हो पूरे में।
हाँ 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 इसमें पानी भर देते हैं।
पूरा देखो ये कम्प्लीटली इस तरफ़ की जो आप देख रहे हो, ये पूरा का पूरा जो नज़ारा दिख रहा है, इसमें इन्होंने बताया कि ऐसे बार बार छोटे छोटे जो 10 फुट बाई 10 बाई के गड्ढे करके और उसमें बाहर की तरफ़ मिट्टी निकलने के बाद खाद मिलाई गई, बाकी चीज़ें मिलाई गैप के ऊपर 10-10 फुट की जो गैप है उसके ऊपर ये चीज़ कंप्लीट करते हैं।
हाँ पूरा का पूरा है। इस इसमें दस फुट के गैप पे, हाँ गैप के ऊपर गहराई लगभग दो फुट, हाँ और डेढ़ फुट चौड़ाई, चौको चौकोर बनाते हैं, डेढ़, हाँ डेढ़ बाई डेढ़,
दो फीट गहराई के लगभग रखते हो आप। डेढ़ बाई डेढ़ बाई डेढ़ और गहराई भी डेढ़ भी रखते हो आप।
हाँ डेढ़ ही,
और लंबा जैसे आप एक जगह से दूसरे गड्ढे की दूरी दस फीट रखते हो।
दस फीट।
दस फीट ही क्यों रखते हो, क्या कारण है ऐसा?
ये जाल का हिसाब भी देखना पड़ता है।
अच्छा, जो जाल ये जो क्रॉस आपने बनाया हुआ है उसकी वजह से ये चीज़ कंप्लीट करते हो।
हाँ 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 उसके बाद में सर इसमें हमें वो बीज लगा देते हैं।
तो बीज कैसे लगाते हो, बीज लगाने की प्रक्रिया क्या है?
बीज बस जैसे ये गड्ढा है, अब इसमें पानी छोड़ दिया, गड्ढे की जगह तो अपना आप ही वो बता देगा, अपने नीचे मिट्टी, हाँ मिट्टी दिस जाती है, वो ऐसे टेढ़ा मार देती मिट्टी।
हाँ। कि भाई हाँ पानी नीचे चला जाए। जैसे अलग अलग ये एक ही जगह आपने एक गड्ढे में क्या तीन बीज लगाए थे या फिर कैसे?
छः, एक में छः,
अच्छा, उसमें से तीन ही उग पाए।
छः लगाते हैं।
हाँ हाँ।
छः इसलिए लगाते हैं, कोई बेल खराब हो गई, हम्म, तो फिर उस खराब हो गई तो फिर भी अपने को तीन तो चाहिए।
हाँ हाँ। बिल्कुल, यानी अपना प्रोडक्शन पूरा निकल सके, कल को ये नहीं मेहनत भी कर दी, सारे के बीज ही कम लगाया नहीं उगा तो
हाँ हाँ बिल्कुल, कई बेल खराब हो जाती हैं, इसलिए हम बीज उसमें ज़्यादा लगाते हैं और तीन बेल से फालतू चढ़ा नहीं सकते।
ठीक है,
क्यों? अगर ज़्यादा बेल चढ़ाएंगे तो इसमें इतना वजन हो जाएगा कि ये डट ही नहीं पाएगा।
वजन ज़्यादा हो सकता, मतलब ज़्यादा वजन होने की वजह से गिरने के चांसेस रहते हैं।
हाँ हाँ और सर देखो,
तो एक चीज़ मैं और जानूंगा कि ये जो प्लास्टिक के जो आपने ये बांधे हुए हैं, इनके बीच में लोहे के भी तार देते हो या फिर?
हाँ लोहे का,
अच्छा, बीच में लोहे के तार भी हैं ये।
ये देखो यहाँ लोहे का है, इस पर लोहे का है, इस पर लोहे का है, उस पर लोहे का है।
हाँ, तो ये बांधने का जो तरीका होता है ना ऐसे, तो जैसे जो एक बांस से दूसरे बांस की जो दूरी है उसके ऊपर मुख्य रूप से तो पहले एक लोहे का तार बांधते हो आप, और उसके बाद लोहे के तार के ऊपर ये प्लास्टिक की जो छोटी रस्सी होती है, ये जो रस्सी आप यहाँ बांधे हुए हो इस तरह की जो रस्सी है उसको ऐसे क्रॉस करके बांधते हो नेट की तरह, तो ये पूरा एक जाल बन जाता है।
हम्म हम्म हाँ हम्म हम्म क्रॉस करके बांधते हैं सर। पहले पहले हाँ पहले लोहा लोहा की जो आती है ना, लोहे का तार आता है, वो वो खींचा जाता है।
ठीक है।
और जो ये ये टेढ़े बांस, ये टेढ़े बांस दिख रहे हैं ना आपको, ये सपोर्ट है, इससे डरता है ये।
हाँ नीचे लास्ट में टेढ़े भी हो। अच्छा ये दूसरी तरफ़ की भाई ये गिरे नहीं।
हाँ इसके नीचे इतना इतना गुटका लकड़ी का, इतना बड़ा गुटका लकड़ी का, ऐसे नीचा गहरा खोद के और उसके मायने उसको डाल देते हैं, फिर उसके तार तार बांध के और फिर इस बांस के बांध जाने साहब डट ही नहीं पाता।
ठीक है। हाँ हाँ। डाल देते। जैसे अपन खंबे पे वो जो तार लगाते हैं, डिश का तार, स्टेट तार लगाते हैं उसका भाई ये खिंचे,
हाँ स्टे, वो स्टे लगानी पड़ती है, अगर स्टे नहीं लगाए तो ये रुक ही नहीं पाए।
एक दूसरी तरफ़ खिंच के और नीचे गिर जाए
हाँ जैसे इधर भी खिंच गया यार, इधर भी खिंच गया, उधर भी, चारों साइड में हर जगह हर जगह वो स्टे देनी पड़ती है।
चारों तरफ़ से खिंचा हुआ है ये पूरा। तो आंधी वगैरह आए तो गिरने के चांस?
नो।
बिल्कुल नहीं गिरेगा ये, बिल्कुल।
बिल्कुल नहीं साहब, स्टे इतनी मजबूत है कि तीन तीन चार चार आदमी खींच के उस तार को लोहे के और फिर बांधते हैं, नहीं तो साहब ये तो डट ही नहीं पाए।
और फिर बांधते हैं। तो देखो, आपने देखा कि बाबूलाल जी ने बताया कि किस प्रकार पूरा का पूरा ये नेट का जो जाल इन्होंने बनाया और जाल बनाने का तरीका भी इन्होंने बताया कि एक बांस से दूसरे बांस के बीच में पहले ये लोहे का एक बड़ा जो मोटा तार होता है वो वायर बांधते हैं और ऐसे क्रॉस कंप्लीटली पूरे बांस को कवर करने के बाद शेष जो बची हुई बीच की जो जगह होती है उसमें इस तरह की जो प्लास्टिक की जो रस्सियाँ होती हैं उनको क्रॉस करके बांधा जाता है एक दूसरे के, ऐसे क्रॉस एक नेट जैसी आकृति बन जाती है। और उसके बाद जो ये बेल होती है, मैं एक चीज़ और जानूंगा बाबूलाल जी कि ये लगभग ये बेल है, आप जो ये बेल दिखा रहे हो ये पूरा कि एक जगह लगभग तीन बीज यहाँ से उगे हैं, तो ये बेल लगभग कितने दिन में बढ़कर यहाँ तक पहुँच जाती है, लगभग कितना लगता है समय इसमें?
हाँ जी, हाँ, हम्म, ये लगभग सब महीने में लग जाता है, महीने सवा महीने लगा लो।
डेढ़ महीना। आप जैसे जिस दिन से खेत में जुताई से लेकर और ये घिया आने तक का जो बीच का समय वो कितना समय लग जाता है?
हम्म,
दो तीन महीने लाग जाए तीन।
वो लग जाता है साहब करीबन ढाई दो महीने लग जाएंगे, ढाई से।
ढाई से दो महीने। अब एक चीज़ मैं बात जानना चाहूँगा कि लगभग आपने सबसे पहले ये खेती कहाँ से सीखी?
हम्म, बस यहाँ जैसे एक दो गांव वाले कहीं सीख के आ गए, उससे हमने सीख लिया, धीरे धीरे सब सीखे।
तो देखो बहुत बढ़िया, देखो इन्होंने बहुत अच्छी बात बताई कि एक किसान से देखा और उनसे सीखा और दूसरे किसान से इन्होंने भी सीखकर इन चीज़ों को लागू किया और आज अच्छी आमदनी अर्जित कर रहे हैं।
हाँ, एक किसान से देखा, उसको देख के हम भी धीरे
हमने देखा कि पंद्रह बिस्वा की जो इनकी जगह है, ये पूरा खेत जो इनके फार्म हाउस पे है, वहाँ इन्होंने ये खेती आरंभ की और आज घिया का अच्छा भाव है, तीस पैंतीस रुपये किलो प्रति किलो के हिसाब से बिक रही है। मैं ये भी जानना चाहूँगा कि लगभग कितना मतलब पैसा आप इन ढाई तीन महीनों में इस ज़मीन से कमा लेते हो लगभग खर्चा काटने के बाद?
अब इस भाव से तो साहब अभी तो ये समझ लो एक दिन छोड़ के एक दिन तो तोड़नी पड़ती है, नहीं तो फिर ज़्यादा लंबी हो जाती है, ये पैकिंग नहीं हो पाती।
ठीक है, ठीक है,
जैसे आज तोड़ ली हमने, कल नहीं तोड़ेंगे, परसों तो तोड़ना पड़ेगा, एक दिन छोड़ना पड़ता है बीच में।
हाँ हाँ, बिल्कुल एक, हाँ हाँ।
कभी आठ हज़ार, कभी दस हज़ार, कभी छः हज़ार, मतलब ऐसे नहीं कि लगातार एक जैसी लगाओ।
हाँ, वो भाव के हिसाब से कम ज़्यादा।
कभी बीस पन्नी भर गई, कभी पंद्रह भर गई, कभी कभी दस भी भर जाती है।
तो एक बार में लगभग कितना किलो वजन चला जाता है? अपन अगर एक बार बात करेंगे, जैसे आपने कहा आठ हज़ार छः हज़ार बिक जाता है, तो एक बार में कितना किलो लगभग चला जाता है?
चार काउंटल, पाँच काउंटल, साढ़े चार काउंटल,
चार।
चार से पाँच क्विंटल
पाँच से फालतू अभी तो गया नहीं।
हाँ पाँच
पाँच क्विंटल का औसत अपन लेके चलें लगभग और हर दिन एक दिन छोड़ के एक दिन।
हाँ। एक दिन छोड़ के एक दिन।
कितने दिन तक लगभग ये पैदावार मिलेगी आपको? अगले कितने दिनों तक?
ये ये चलेगी साहब, अभी महीने डेढ़ महीने चली जाएगी।
दो महीना तक।
महीना डेढ़ महीना। देखो आपने एक
सब मेहनत करनी पड़ती है जब चलेगी, जैसे ये पत्ते गल गए, ये पत्ते जैसे पुराना पत्ता हो जाए उसको तोड़ना पड़ता है, जाल पे वज़न भी नहीं आए।
हाँ इनको तोड़ना पड़ता है। बिल्कुल।
और जो पुराना पत्ता होता है, जो अगर इसके घिया के यहाँ टच हो गया, टच हो गया तो वो दागी हो जाएगी, साफ़ सुथरी नहीं रहेगी।
अच्छा तो घिया अच्छा।
जैसे ये नीचे आएगी, अभी साफ़ सुथरी गया है, मेबर से ताव तावड़ों पड़े कोई असर नहीं, बिल्कुल बढ़िया शुद्ध, हाँ अच्छी तरह की बढ़िया रहेगी।
बिल्कुल बिल्कुल। शुद्ध बड़ी अच्छी तरीके की फिनिशिंग रहती है।
अगर
एक चीज़ मैं और जानना चाहूँगा कि जैसे इसमें दवाइयाँ वगैरह कुछ बीच में आपको देना पड़ता है क्या? कोई ऐसी दवाइयाँ जो अब अब आप दवाई छिड़कते हो तो ऊपर तो जाएगी नहीं, कैसे छिड़कते हो?
हाँ देने पड़ते हैं
दवाई जाएगी पहले नीचे फिर मशीन पे
मशीन से, मोटरसाइकिल जो मशीन आती है ना, उस हाँ उससे उससे छिड़क देते हैं।
अच्छा मशीन के अच्छा उसी के थ्रू आप पूरा का पूरा दवाई स्प्रे कंप्लीट करते हो।
जैसे एक तो मक्खी आती है, जो मक्खी इनके डंक मार देती है,
हाँ हाँ।
फल
किस तरीके से?
ऐसे ये मार रखा, ऐसे डंक मार देती है तो ये मतलब दागी हो जाती है।
अच्छा अच्छा अच्छा। दागी हो जाती है घिया।
हाँ वो मक्खी आती है, फल मक्खी।
जैसे इसमें दर्द रखो बहुत अच्छी दिख रही है ये।
हाँ हाँ ये देखो इस पे ये वो मक्खी ने डांक मार, ये
ये इस पे देखें अपन, ये फल मक्खी है।
ये देखो यहाँ पर।
तो इसको, इसके लिए स्प्रे करते हो आप?
ये ये मक्खी ख़राब कर दी, तो वो स्प्रे करते हैं। एक जो मक्खी इनके टाँच देखो बहुत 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 ख़राब कर दी।
बिल्कुल बिल्कुल। वहाँ आप देख रहे हो बच्चे के हाथ में जो घिया दिख रही है उसमें बहुत सारी वो मक्खियाँ जो हैं वो इसके ऊपर मतलब कि एक दाग जैसी संरचना बना देती हैं, तो इससे घिया का भाव प्रॉपर तरीके से नहीं मिल पाता है।
हम्म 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 बिल्कुल। हम्म
तो इसके अलावा और कोई देख रेख में ऐसा कोई और जो चीज़ें आप बाबूलाल जी आपको करना पड़ता हो?
बस देख रहे कि है कि जैसे कोई मक्खी है, मच्छर है, हिसाब इसका नीलाव भी दो बार करा दिया, जैसे इसमें घास हो गया तो घास के उसे जब मच्छर उच्छर ये हो जाते पैदा इसमें, तो वो नुकसान करते हैं इसमें।
हाँ हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
ज़्यादातर ये मक्खी करती है, देखो वो क्या हाल कर दिया ना, मक्खी का ज़्यादा खतरा है इसमें।
तो देखा आपने कि बाबूलाल जी ने किस तरीके से आप नीचे पूरा का पूरा आर पार देखेंगे तो ये पूरा एक बीम के स्ट्रक्चर पे पूरा का पूरा आपको इनका ये लौकी का जो फार्म हाउस है वो दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर हम इसको बैठकर नज़ारे को अगर हम देखें तो आपको देख रहा है कि चारों तरफ जो घिया है वो नीचे की तरफ आ रही हैं और ये जो नेट के ऊपर जो ये खेती की जाती है, हमने कृषि विज्ञान केंद्र और साथ में कृषि विभाग के जो कृषि विशेषज्ञ हैं सुरेश यादव जी से भी जाना कि आज कल जो किसान है वो इस तरह की जाल लगाकर घिया काफ़ी मात्रा में पैदा कर रहे हैं। तो उसका एक साइंटिफिक रीजन भी उन्होंने बताया कि जब जाल के ऊपर घिया को लगाया जाता है तो ये जो घिया आप देख रहे हैं नीचे की तरफ जो लटके हुए नज़र आ रही है, ये पृथ्वी का जो गुरुत्वाकर्षण जो बल है वो इसे नीचे की तरफ खींचता है। इस वजह से इसकी जो आकृति है वो लंबी जल्दी बढ़ती है, इसका प्रोडक्शन भी बढ़ता है। दूसरी बात बाबूलाल जी ने भी बताया कि एक दिन जो आप देख रहे हैं छोटे छोटे जो घिया के जो ये आपको ये जो लौकी नज़र आ रही है, ये कल अगर आप देखोगे तो बाबूलाल जी बता रहे थे कि ये पूरा बड़ा बन जाता है और इसको कल जब ये तोड़ेंगे तो पाँच क्विंटल के लगभग प्रोडक्शन इस पूरे के पूरे ये जो पंद्रह बिस्वा का जो फार्म हाउस है आप देख रहे हैं कि मिनिमम पाँच क्विंटल की जो पैदावार है वो अगले एक दिन छोड़ के एक दिन इनको मिल जाती है और लगभग डेढ़ से दो महीने तक लगातार ये इस फार्म हाउस से यहाँ प्रोडक्शन इनको मिलता रहेगा। तो हम अगर मोटे तौर पे अगर रेसो देखें तो परंपरागत खेती की बजाय हाईटेक एग्रीकल्चर को किसान अपनाएं और हमारा भी सबसे मुख्य उद्देश्य यही है। इस फार्म हाउस के ऊपर हमने हमारी जो हाईटेक एग्रीकल्चर की जो ट्रेनिंग की जो महिलाएं हैं उनको भी एक्सपोजर विजिट कराया है और उनको यहाँ पर हमारे ट्रेनर के माध्यम से बताया गया कि किस प्रकार वो परंपरागत खेती की बजाय अपनी कम भूमि में अगर, क्योंकि लगातार हम देख रहे हैं कि ज़मीन का जो जोत का आकार है वो घटता जा रहा है और लोग खेती को घाटे का सौदा मान रहे हैं, क्योंकि मेहनत के मुताबिक उनको मुनाफा नहीं हो पाता और किसान इसे एक घाटे का सौदा मान रहा है। लेकिन अगर बाबूलाल जी जैसे प्रगतिशील किसानों से सीखा जाए और उनके यहाँ फार्म हाउस पे आकर देखा जाए, आज हमें भी लगा देखकर कि कितनी भयंकर मेहनत इन लोगों को करनी पड़ती है। कठोर परिश्रम और मेहनत के साथ ये तीन महीने की जो इनकी मेहनत होती है उसमें बच्चे की तरह इन्हें इस एक एक बेल को पालना पड़ता है, देखरेख करनी पड़ती है। आप देख रहे हैं कि एक एक पत्ते को तोड़ना पड़ता है अगर वो बेकार हो जाता है। यहाँ मक्खी की जो शिकायत इन्होंने बताई उसके लिए दवा का स्प्रे ये लोग करते हैं और तब जाकर उन्हें एक अच्छा मुनाफा और एक उपज प्राप्त होती है। बहुत बहुत धन्यवाद बाबूलाल जी, अच्छा लगा आपसे मिलकर और आपके फार्म हाउस पर इस लौकी की खेती को हमने देखा और आपसे जाना कि किस प्रकार एक सामान्य किसान भी इस तरह की खेती को कर सकता है। कोई बड़ा साइंस इसमें नहीं है, अगर वो एक बार सीख ले तो उसे ज़्यादा परेशानी इसमें नहीं आती है। आपके परिवार के लोग भी आपके इस नवाचार को मतलब कि साथ दे रहे हैं। आपने हमें ये खेती का एक नया तरीका आज दिखाया और हमारे GaonVani स्टूडियो के इस चैनल के माध्यम से भी खेती किसानी से जुड़े हुए किसानों को हाईटेक एग्रीकल्चर के इस प्रारूप के बारे में हम जानकारी देंगे। तो बहुत बहुत धन्यवाद बाबूलाल जी। और हम जानना चाहेंगे अंत में कि आप क्या संदेश देना चाहते हो किसानों को, विशेषकर ऐसे किसान जो खेती को नुकसान का सौदा मानते हैं, तो मैं आपके विचार जानना चाहूँगा बाबूलाल जी।
हम तो साहब यही कहते हैं कि घिया लगाओ, टमाटर लगाओ, मेहनत तो साहब हर खेती में करनी पड़ती है।
बिल्कुल।
बाकी जैसे अपने बाजरा में इसमें कोई बचत नहीं आती, तो जिसके बाद कम ज़मीन है वो तीन फसल भी ले सकता है, चार फसल भी ले सकता है।
हाँ हाँ। बिल्कुल।
ऐसे ऐसे बीज चल रहे हैं बढ़िया बढ़िया तकनीक के, तो उससे बढ़िया पैदावार ले सकते
बहुत बहुत धन्यवाद बाबूलाल जी।
हैं।
बाबूलाल जी ने बताया कि किस प्रकार अगर किसान एक ही परंपरागत खेती करता है तो उसको इतना मुनाफा नहीं हो पाता, लेकिन वो एक ही जगह पर तीन से चार प्रकार की जो खेती है उसे वो कर सकता है, एक समय में भी कर सकता है।
धन्यवाद साहब आपको भी।
और हम यही चाहेंगे कि जो लोग खेती में नवाचार करना चाहते हैं उनका प्रयास है कि वो चाहते हैं कि खेती में नवाचार करना, तो बाबूलाल जी के फार्म हाउस में यहाँ रामपुरा में आएँ जो खेड़ा के पास में है। हमारी स्वयं सहायता समूह की महिलाओं की ट्रेनिंग भी यहाँ हाईटेक एग्रीकल्चर की आयोजित की जा रही है, जिसमें हमारे जो एग्रीकल्चर एक्सपर्ट हैं वो आकर कृषि की नवाचार की तकनीक हाईटेक एग्रीकल्चर किस तरीके से किया जाए वो इन्हें सिखाया जा रहा है। उसी का नतीजा यहाँ पर है जो पिछले कुछ सालों पूर्व एक ट्रेनिंग आयोजित की गई थी, वह एक दिवसीय किसान जो प्रशिक्षण केंद्र जो हमारा है उसके ऊपर, और साथ में जो हमारा यहाँ पर फार्मर क्लब जो हैं किसानों के, उनमें भी किसानों को इस तरह की नवाचार की ट्रेनिंग्स दी गई है, एक्सपोजर भी कराया गया है। उसी का नतीजा है कि किसान आज इस तरह के नवाचार कर रहे हैं। बाबूलाल जी जैसे हमने यहाँ पर लगभग डेढ़ सौ किसान ऐसे हैं जो प्रगतिशील किसान के रूप में बानसूर में अग्रसर हो रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं। तो हम फिर मिलेंगे ऐसे ही एक नए प्रगतिशील किसान की एक कहानी को आपके साथ इसी प्रकार हमारे GaonVani मंच पर साझा करने के लिए। धन्यवाद।